तो फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं ये वुड इफ़ेक्ट केक, जो कि पूरा चॉकलेट से बना हुआ केक है। चॉकलेट गनाश से ही इसकी आइसिंग की है और ये क्रीम से हम व्हिप क्रीम से चॉकलेट गनाश मिला करके ये इफ़ेक्ट दे रहे हैं। तो और हमने एकदम यूनिक केक है। इस केक को आप बनाइएगा एक बार ज़रूर। तो देखिए हमने जो बनाया है ये होल कर लिया है बीच में, इसके अंदर से केक निकाल दिया है और इसमें हमने गुड्डे को बैठा दिया है। तो यहाँ पे हमको क्या करना है, वर्किंग डोर, इसमें दरवाज़ा लगाना है। तो जो हम पहले से बना के रखे हैं वो लगाएंगे। ये जो दरवाज़ा हम आपको दिखा रहे हैं, अभी हम आपको आगे पूरा वीडियो देखिएगा, आगे बनाते हुए भी बताएंगे कि दरवाजे को आपको कैसे बनाना है और इसको कैसे लगाना है। तो ये हमने लगा दिया है। ये मेरा चॉकलेट का पहले से बनाकर दो तीन दिन पहले बनाना पड़ता है, जिसमें ये एकदम से ड्राई हो जाए। तो ये हमने वुड का बना इफेक्ट का ये डोर बना लिया है, वर्किंग डोर है और केक पे फिक्स कर दिया है। तो अब चलिए हम आपको बताते हैं कि इस डोर को कैसे बनाते हैं। पूरी प्रो, पूरा प्रोसेस आप देखिए। तो हमको सबसे पहले क्या करना है, ये फाउंटेन लेना है। फाउंटेन हमने मार्केट से बन, बना बनाया जो मिलता है, गोल्डन इफेक्ट वाला लिए, गोल्डन का ये फाउंटेन है। और जो हमने गेट आपको दिखाया है वो चॉकलेट ब्राउन फाउंटेन था, मतलब मार्केट से ही ब्राउन और गोल्डन लाए हैं, इसमें कोई कलर हमने नहीं मिला है। इसको आपको सॉफ्ट कर लेना है इस तरह। और ये जो टाइलोस पाउडर होता है इससे ही ये हार्ड होता है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप सीएमसी पाउडर आता है उसे भी ले सकते हैं। तो हमने ये जो सीएमसी है आइसक्रीम में, केक में, सभी में पड़ता है। तो ये आपको हाफ टी स्पून लेना है और टाइलोस पाउडर अगर आप लेते हैं तो वन फोर्थ टी स्पून लेना है। One fourth teaspoon seventy five gram fondant में। तो देखिए ये वन फोर्थ टी स्पून से हमने इसी स्पून से वन टीस्पून लिया है। तो इसको हमने इसमें मिला देंगे। तो इससे क्या होता है, जो फाउंटेन होता है वो हार्ड हो जाता है जब सूखता है। तो इसको आपको पंखे की हवा में, धूप में नहीं सुखाना है, आपको पंखे की हवा में ही अच्छी तरह सुखाना है। सूख जाने पर इसको रैपिंग पेपर में रैप करके, क्लिंग रैप जो आता है उसमें आप अच्छे से रैप करके फिर फ्रिज में रखिएगा। ऐसे खुला मत रखिएगा, एयर टाइट डब्बे में करके आपको इसको फ्रिज फ्रिज में रखना है। और जब यूज़ करना हो तो आप ये इसे यूज़ कर लीजिए। तो इस तरह आपको पहले मिला मिक्स करके टाइलोस पाउडर को अच्छी तरह मिक्स करके खूब सॉफ्ट कर लेना है फाउंटेन को। उसके बाद आपको जो शेप भी बनाना है, जो भी टॉपर बनाना है, जैसा भी बनाना है, आप उसको बना सकते हैं। तो अब हमने क्या किया है, इसको हमने ये रोल ले लिया, एकदम सॉफ्ट हो गया है मेरा। अब ये है कॉर्नफ्लोर, आप कॉर्नफ्लोर ही लीजिएगा। इसको क्या, जैसे हम लोग रोटी बनाते हैं तो आटा लेते हैं ना, सूखा आटा, उस तरह कॉर्नफ्लोर ले रहे हैं। अगर आपका फाउंडेंट बहुत अच्छा है, नया है, एकदम फ्रेश है, तो बहुत ही अच्छे से आपका वर्क करेगा।
तो अब हमको क्या करना है, सिलिकॉन के मैट पे हमने सूखा कॉर्नफ्लोर डाला है। अब इसको हमको रोल करना है तो हमको ऐसे आगे और पीछे रोल करना है, रोटी की तरह रोल घुमा घुमा के नहीं करना है। और जैसे कि इसमें हमको हाइटेड केक चाहिए, जैसा कि आपने मेरा केक देखा वो हाइटेड रहता है, सिक्स इंच के मोल्ड में ही हमने बनाया है। आप किसी भी साइज़ के मोल्ड में बनाएँ, पर हाइट उसकी रहेगी तभी उस पर जो ये गेट लगेगा तो अच्छा लगेगा, क्योंकि छोटा गेट तो अच्छा नहीं लगेगा। तो हमने गेट की साइज़ सिक्स इंच रखी है, एट इंच हाइट रहेगी, पर हमने सिक्स इंच रखी है। केक की हाइट रहेगी जितनी, उससे एक और दो इंच छोड़ के बीच में आपको गेट लगाना है। तो इस तरह हमको इसको रोल कर लेना है। रोल करने के बाद हमको सिक्स इंच इसको हाइट देनी है, तो हमने सिक्स इंच रख करके इसको बाकी एक्स्ट्रा हम चारों तरफ़ से निकाल देंगे। गेट की हाइट लेंथ हमने इसकी आठ इंच रखी है, क्योंकि अभी कट करेंगे थोड़ा सा राउंड शेप में कट करना है, तो इसलिए उसको हमको आठ इंच ही रखना है। तो इसको ऐसे साइज़ से आप कट कर लीजिएगा, मतलब निशान लगा के ही आराम से बराबर देख करके तब इसको आपको कट करना है। और जब भी आप फाउंटेन केक, जैसे हम अभी बताए हैं कि गेट या कुछ भी टॉपर आप बना रहे हैं फाउंटेन का, तो एक या दो दिन पहले मतलब आपको बनाकर उसको अच्छे से ड्राई कर लेना है, सूखा देना है। एकदम सूखा हो जाएगा, ड्राई हो जाएगा तो थोड़ा सा हार्ड हो जाता है। ऐसे ये सॉफ्ट सा ही रहता है। और अभी रेनी सीजन में तो जल्दी ये हार्ड नहीं होता है, तो इसके लिए आपको पहले से प्रिपेयर करके रखना पड़ेगा। अगर आपको ऑर्डर आता है या आप अपने घर में भी बना रहे हैं तो भी आपको पहले से प्रिपेयर करके रखना पड़ेगा एक या दो दिन पहले। और पंखे की हवा में ही हमको सुखाना है, हमको धूप या किसी चीज़ से नहीं सुखाना है। तो ये हमने बना लिया, इसको हमने चारों तरफ से हमको जो एक्स्ट्रा रहेगा उसे कट करके निकाल देंगे और स्क्वायर में कंप्लीट कर लेंगे। तो इस तरह देखिए हम चारों तरफ से कट करके निकाल रहे हैं। तो ये फ्रेंड्स ये बहुत ही एकदम नया और यूनिक सा केक है, आप बनाइएगा एक बार ज़रूर। देखिए हमने ये स्क्वायर करके कर लिया। तो इस तरह हमको फोल्ड करना है, फोल्ड करके हमको फोल्ड करने पे ये पूरा थ्री इंच ऊपर थ्री इंच नीचे आएगा, तो सिक्स इंच का ये हमारा हो जाएगा। और ऐसे जो कट किए वो हाथ से आप ऐसे बराबर कर दीजिए तो आपका जो रफ रहता है वो एकदम स्मूथ सा एकदम लेयर में आ जाएगा, तो लगेगा नहीं कि आपने कट करके निकाला है। तो इस तरह आपको एक बार हाथ ऐसे चारों तरफ ऐसे हाथ से ही आपको उसको लेबल करना है। तो इस तरह कट करने के बाद अब हमको इसको ऊपर से राउंड करेंगे और इसमें ये हार्ड स्ट्रॉ जो होती है वो वाली स्ट्रॉ लगेगी। तो देखिए ये इस तरह लगाएँगे, आप सॉफ्ट वाली मत लगाइएगा। इसको लगाने के बाद हमको ऐसे फोल्ड करना है। तो ये चीज़ ऐसे रखने के बाद हमको इसको टेक्सचर देना है। आप कोई भी डिज़ाइन दे सकते हैं, हम वुडन का ही दे रहे हैं। तो इसको बस आपको इसके ऊपर रख करके इसको प्रेस कर दीजिए, आराम से ये मिल जाता है। आप तो ये प्रेस कर प्रेस करने के बाद जो जगह छूट जाती है वो ये टूल से ये टूल्स आते हैं, फाउंटेन टूल्स, उससे आप इसको कवर कर लीजिए, लाइनिंग इसकी भर जाएगी। तो ये मेरा एक गेट बन के तैयार है। तो अब हमको क्या करना है, हमको इस तरह फोल्ड करना है, जो स्ट्रॉ दिखाया था उसको अंदर रखना है और रखने के बाद हमको से इसके इसको ऊपर से राउंड शेप देना है। तो आप कुकीज़ कटर या कटोरी या किसी चीज़ से भी आप शेप दे सकते हैं। तो देखिए हम ये कटोरी से ऐसे बना रहे हैं। बनाने के बाद हमको उसको राउंड में कट कर लेना है। अब इसमें देखिए जितने स्ट्रॉ आपको ऊपर निकले भर रखे उसको हमको कट करके निकाल देना है। तो पहले हम मार्क लगा लेंगे, ऐसे मार्क लगा लीजिए, नाइफ या किसी चीज़ से भी आप मार्क लगा लीजिए और फिर उसको कट करके निकाल दीजिए। तो इस तरह हमने मार्क लगा दिया और ये अब कट कर लिया। कट करने के बाद अब देखिए ये अच्छे से एकदम उसके साइज का हो गया। तो अब हमको क्या करना है, ये हमको वुडन का हमने स्टिक लिया है जो अंदर राउंड राउंड घूमेगा जैसे, तभी वर्क करेगा आपका गेट। तो इसको हमको डालकर इस स्टॉक के अंदर से इसको हमको डालना है और ये जितना हमको लेना है ये वो भी नाप लेना है, क्योंकि हमको एक एक इंच के करीब ऊपर या नीचे छोड़ना है, क्योंकि उसमें ही लूप लगाकर हमको केक के अंदर इंसर्ट करना है। तो ये हमारा गेट बन चुका है। तो अब हमको क्या करना है, इसको हमको पानी से चिपकाना है। इसमें कोई गम, कोई फेविकोल कुछ भी नहीं लगाना है। नॉर्मल पानी जो होता है उससे ही ये ऐसे चिपक जाता है। तो आप सबसे पहले हमको एक हार्ट इसमें जो स्ट्रॉ है और एक इसके बीच में हमको एक हार्ट मतलब कड़ा रहे, ये गेट एकदम स्ट्रेट रहे, उसके लिए भी हमको वो कुछ इसमें लगाना है। तो जैसे हमने एक चार्ट पेपर लिया है, चार्ट लीजिए, चार्ट पेपर लीजिए या आप कार्ड का लीजिए, कार्ड जैसे शादी के कार्ड वगैरह होते हैं वो कार्ड भी कट करके आप ले सकते हैं। तो ये पानी लेकर के एकदम नॉर्मल कागज़ ही है, थोड़ा सा हार्ड हो, तो इसको हमने पानी से ऐसे चिपका दिया। इसके ऊपर बहुत अच्छे से ये चिपक जाता है। तो इसको आपको ऐसे चिपका देना है। अब स्ट्रॉ को भी पानी लगा के ऐसे बीच में इस तरह चिपका देना है आपको। तो इस तरह दोनों तरफ से चिपका देंगे आप। इस पोर्शन में भी पानी लगाना है, लगाने के बाद ही चिपकाना है। तो ये हमारा दोनों पोर्शन अच्छे से चिपक गया है। तो अब इसको हमको सूखने देना है, कम से कम एक दिन पूरा अच्छे से तो सूखेगा। तब आप इसके अंदर जो हमने स्टिक वुडन वाली डाली थी वो थोड़ी थोड़ी बाहर रहेगी, उसके ऊपर लूप लगेगा हार्ड तार का और उसको इंसर्ट करके आप उसको, उसको सेट कर दीजिए। और फाउंटेन का ही इसमें राउंड सा बना करके आपको इसमें गेट पे लगा देना है, जिस जो गेट की हैंडल आपकी बन जाएगी उसे भी अच्छे से सुखाइएगा और फिर लगा दीजिएगा। तो आपका केक बन के तैयार हो गया। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।